एक महत्वपूर्ण चीज़ इससे पहले भी देखने को मिलती है। हमने इन सारी बातों को सीखा, लेकिन एक अध्याय में जब हम देखते हैं एक का एक से चौदह तक, उसके अंदर भी कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों को हम नोट करते हैं जो हमें सीखनी चाहिए। ठीक है, अब इस कलीसिया के अंदर जो कि नहीं थी, जहां पर कुछ गड़बड़ें हो रही थी, जहां पर आ, कुछ लोग इधर उधर भटक रहे थे, जो लोग आ, आधा अपना रोमी नियमों के अनुसार जीवन जी रहे थे और आधा बाइबल के वचनों के अनुसार जीवन जी रहे थे, वैसे लोग भी थे इस कलीसिया में। लेकिन इस कलीसिया में ऐसे लोग भी थे जो अच्छे आत्मा में बढ़ रहे थे, ऐसे लोग भी थे, और आपस में प्रेम करने वाले, ऐसे जो आपस में एक दूसरे से बहुत ज़्यादा प्रेम करते थे, ऐसे लोग भी इस कलीसिया के अंदर थे। और ये सार्वभौमिक कलीसिया का संघर्ष है कि सबका स्तर समान नहीं होता है, कोई कमज़ोर है तो कोई स्ट्रांग भी है, है ना, कोई थोड़ा सा भटका हुआ जीवन जी रहा है, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो प्रभु के साथ दृढ़ता के साथ में विश्वास में मजबूत होकर चलते हैं। वही इस कलीसिया में भी ऐसे लोग थे। हालेलुया। और पौलुस जब इस शुरुआत करता है इस पत्री का, वो अभिवादन के द्वारा शुरू करता है। अभिवादन जब हम सुनते हैं, इसमें ही हमने कितनी सारी चीज़ें सीखने को मिल जाती हैं। इस प्रकार पौलुस लिखता है, पौलुस जो परमेश्वर की इच्छा से यीशु मसीह का प्रेरित है और भाई तीमुथियुस की ओर से मसीह में उन पवित्र और विश्वासी भाइयों को जो कुलुस्से में रहते हैं, हमारे पिता परमेश्वर की ओर से अनुग्रह और शांति मिले। हालेलुया। और अभिवादन के साथ शुरू करता। अभिवादन किस प्रकार है? पौलुस जो पुराने समय में जो चिट्ठियां लिखते थे, जो ऑथर होता था, जो लेखक होता था, उसका नाम सबसे पहले वहां पर लिखा जाता था। तो उस प्रकार पौलुस ने भी अपना नाम वहां पर लिखा है और अपने अधिकार को जो परमेश्वर से उसे मिला है उसको वो स्थापित करता है सबसे पहले कि पौलुस जो परमेश्वर की इच्छा से मसीह का प्रेरित है। हालेलुया। पौलुस अपने आप को प्रेरित कह रहा है। किसकी इच्छा से प्रेरित है वो? मसीह की इच्छा से प्रेरित है, स्वयं की इच्छा से प्रेरित नहीं है। वो खुद उसने अपने आप को प्रेरित नहीं बनाया, परमेश्वर ने उसे प्रेरित करके नियुक्त किया है, परमेश्वर ने उसे प्रेरित करके स्थापित किया है कि वो परमेश्वर की सेवा करे। वैसे आजकल आप बहुत सारे प्रेरितों को देखोगे, बहुत सारे प्रेरित घूम रहे हैं ना, प्रेरितों की मंडी लगी हुई है। लेकिन प्रेरितों की जिंदगी हम देखते हैं, पौलुस की क्या जिंदगी है। जब से उसने परमेश्वर से दर्शन को पाया, परमेश्वर को जाना, परमेश्वर से उसने मकसद को पाया कि उसे करना क्या है, तब से उसे अपनी जिंदगी में वो ट्रैवल ही करता रहा, सुसमाचार सुनाया, एक जगह गया, सुसमाचार सुनाया, कुछ समय बिताया, कलीसिया स्थापित की, वहां पर अगुओं को नियुक्त किया और फिर आगे चल दिए। वहां पर जाकर फिर से कलीसिया वो प्रचार किया, कलीसिया स्थापित की, वहां पर अगुओं को स्थापित किया, नियुक्त किया, किसी और के हाथ में कलीसिया सौंप के चल दिए, फिर आगे जाके सेम काम कर रहे। ये प्रेरित प्रेरितों की जिंदगी थी। बाइबल के प्रेरित तो ऐसे ही प्रेरित थे। आजकल के जो प्रेरित हैं आप उन्हें पहचान सकते हो। बाइबल के प्रेरितों के साथ में उनके जीवन का मेल मिलाप कीजिए। उन बाइबल के प्रेरितों ने बीज बोया, सुसमाचार का बीज, और आजकल के प्रेरित बीज बोने के लिए बोलते हैं, बट ये बीज का उन्होंने रंग रूप ही बदल दिया। बीज बो मतलब पैसा दो, अच्छा अच्छा है ना, पच्चीस पच्चीस हजार रुपये लेते हैं। तो पौलुस कहता है मसीह की इच्छा से मैं प्रेरित हूं, और उसकी ज़िंदगी को हम देखते हैं कि हाँ सच में एक प्रेरित होता क्या है, कैसा प्रेरित की ज़िंदगी होती है, हम पौलुस की ज़िंदगी से देख सकते हैं। सो सावधान रहें, आजकल जो प्रेरित घूमते हैं आप उनको पहचान सकते हैं। और एक चीज़ और हम देखते हैं कि प्रेरितों की किताब में जब आप पढ़ोगे, किसी भी प्रेरित ने जो भी उन्होंने कार्य किया, उनके द्वारा अद्भुत काम हुए, उनके द्वारा बड़े-बड़े काम हुए, उनके द्वारा मुर्दा भी जिंदा हुए, लेकिन उन्होंने कभी भी खुद महिमा नहीं करवाई। उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि ये तो मैंने किया है। पौलुस यही बोलता है कि परमेश्वर ने किया है। पतरस जब कुरनेलियुस के घर पे गया, कुरनेलियुस उसके पैरों में पड़ गया और वो पतरस बोलते हैं मैं भी तो तेरे समान मनुष्य ही तो हूं। आप देखते हैं नम्रता। और बार-बार जहां पर भी हम अद्भुत कार्यों को देखते हैं, हम ये देखते हैं कि प्रेरितों ने क्रेडिट खुद नहीं लिया, खुद का नाम वहां पे स्थापित नहीं किया कि मैंने किया, परमेश्वर को वो महिमा देते थे। ये एक पहचान है एक सच्चे प्रेरित की कि वो खुद नहीं बोलते। आजकल के प्रेरित आप देखते हैं किस प्रकार कहते हैं, पापा जी आपने प्रार्थना की, आपने जैसे इनके ऊपर ले हैंड प्रेयर की, पापा जी ये चलने लग गई, है ना। तो एक पापा जी भी बने हुए हैं, खुद परमेश्वर की महिमा को चोरी करते हैं, खुद अपना नाम ऊंचा कर रहे हैं। तो ये है प्रभु के सच्चे जो दास हैं, प्रभु के सच्चे जो प्रेरित हैं, उनकी जिंदगी ये है कि वो खुद के लिए नहीं जीते थे, वो प्रभु के लिए जीते थे। वो उन्होंने अपनी लग्जरी जिंदगी, रॉयल जिंदगी को त्यागा था और प्रभु के लिए दुख उठाया था, मार खाई थी, कमी घटी में भी रहे थे, जान माल की हानि भी उठाई थी, कई बार तो इस कदर पीट के उनको डाल दिया गया। ऐसे लिखा पौलुस के बारे में, एक बार गया प्रचार किया, लोग बिरिया के लोग खूब उत्साहित हो गए, अरे देवता हमारे बीच में आ गए। थोड़ी देर के बाद में कोई और आए, उन्होंने बोला अरे ये परमेश्वर का अपमान कर रहे हैं। वही लोग जो उनकी महिमा कर रहे थे, उनके लिए बलि चढ़ाने आ रहे थे, पौलुस उनको मना करने की भाई हम इंसान ही हैं। वही लोग, वही लोग पत्थर उठाकर पौलुस को मारते हैं और ये सोच के कि ये मर गया, शहरपनाह से बाहर उसको फेंक कर आ जाते हैं। लिखा है वो उठे और फिर आगे जाके सेवा करने लग गए, सेवा से पीछे नहीं हटे। अपनी लग्जरी जिंदगी को छोड़ के उन्होंने संघर्षपूर्ण जीवन जीते हुए परमेश्वर की महिमा करी। ये है एक प्रभु के सच्चे प्रेरित की जिंदगी। आजकल के प्रेरितों से सावधान रहें और बचने की कोशिश करें। प्रभु का वचन क्या कहता है, उनका चरित्र प्रभु के वचन में आपको दिख जाएगा। ठीक है, तो ध्यान रखें।
कि वो सुसमाचार के द्वारा जीवन परिवर्तन की बात करता है, उन्हें बताता है कि तुम्हारी खुद की खूबी नहीं है कुलुस्सियों के लोगों, तुम्हारे खुद की खूबी नहीं है कि तुम आपस में इतने अच्छे अपने आप तुम नहीं बने, लेकिन सुसमाचार जो तुमने सुना है उसने तुम्हारे जीवनों को परिवर्तित किया है।
हालेलुया। और आगे वो कहता है साथ में कि जो हमारा प्रिय संगी दास है इपफ्रास, उसने हम, आ, तुम्हारे विषय में हमें बताया है। जो हमारा प्रेम जो आपस में है, तुम्हारा प्रेम जो पवित्र आत्मा में है, इपफ्रास ने हमारे साथ में उस चीज़ को बांटा है। हालेलुया। कितनी सुंदर बात है, दो सेवक एक साथ मिलकर सेवा कर रहे हैं। और एक नम्रता इपफ्रास के अंदर हम देखते हैं कि जिस चीज़ को शायद वो उसको, आ, उस परिवर्तन को लाने की, आ, सामर्थ्य को साथ, साथ शायद वो अपने अंदर महसूस नहीं कर रहा था, शायद वो सोच रहा था कि मुझसे हो नहीं पाएगा, मुझे मदद लेनी चाहिए, तो वो मदद लेने के लिए गया। हमें कई बार मदद की ज़रूरत होती है। जो जितने भी कलीसिया के पास्टर्स होते हैं वो आपस में उनके मेंटर्स होते हैं, आ, उनके ऊपर लीडर्स होते हैं। जब उनको कोई दिक्कत होती है तो वो उनके पास जाते हैं कि इस सिचुएशन में मुझे क्या करना चाहिए। और ये एक अच्छी बात है, हमें बात करनी चाहिए। हालेलुया। कि तुम्हारे विषय में इपफ्रास ने हमें बताया है, और जब से तुम्हारे विषय में इपफ्रास ने बताया है, पौलुस क्या कहता है, मैं क्या करता हूँ, एक नौ में लिखा है, इस कारण जिस दिन से हमने इसके विषय में सुना है, तुम्हारे लिए प्रार्थना और यह विनती करना नहीं छोड़ा कि तुम समस्त आत्मिक ज्ञान और समझ सहित परमेश्वर की इच्छा में परिपूर्ण हो जाओ। हालेलुया। हमने सुना है तुम्हारे आपसी प्रेम सब चीजों के बारे में, जब से सुना है हम तुम्हारे लिए प्रार्थना करते हैं। हालेलुया। देखिए पौलुस की प्रार्थना क्या है यहां पर, पौलुस की प्रार्थना क्या है देखना। पौलुस की प्रार्थनाओं को जब आप देखोगे उनमें से भौतिक चीजें जो होती हैं वो गायब मिलती हैं। उनकी प्रार्थनाओं में पौलुस की प्रार्थनाएं बस परमेश्वर के लिए, परमेश्वर के राज्य के लिए, कलीसियाओं की बढ़ोतरी के लिए, परमेश्वर की कलीसियाओं की आत्मिक, अ, जिंदगी सही हो, कलीसियाएं आगे बढ़ें, इन सब चीजों के लिए पौलुस की प्रार्थनाएं हम हमेशा देखेंगे। प्रेरितों की प्रार्थना आप इसमें देखो और आजकल देखना, आपको समझ में आ जाएगा अंतर। पौलुस ने उनकी तारीफ की है, तुम्हारे बीच में अच्छा प्रेम है और ये अच्छा विश्वास तुम लोग करते हो, बहुत अच्छी बात है। पौलुस उनके लिए बोल रहा है, प्रार्थना करता हूँ, ये सारी चीज़ें अच्छी बात हैं तुम्हारे अंदर जो पाई जाती हैं, लेकिन पौलुस उनको बोलता है बढ़ते जाओ। हालेलुया। क्या बोलता है? बढ़ते जाओ। यही आगे का विषय। पौलुस उनकी बढ़ोतरी के लिए प्रार्थना करता है। क्या प्रार्थना करता है? इसी कारण जिस दिन से हमने इसके विषय में सुना है, तुम्हारे लिए प्रार्थना और ये विनती करना नहीं छोड़ा कि तुम समस्त आत्मिक ज्ञान और समझ सहित परमेश्वर की इच्छा में परिपूर्ण हो जाओ। हालेलुया।
किसके लिए प्रार्थना कर रहा है? आत्मिक ज्ञान में बढ़ते रहो। तुम्हें बढ़ना है। अच्छा है, तुम्हारा विश्वास अच्छा है, आपस में रिश्ते अच्छे हैं, आपस में प्रेम अच्छा है, अच्छी बात है, लेकिन तुम्हें और उन्नति करनी है, तुम्हें और बढ़ना है, तुम्हें और ऊपर उठना है। हालेलुया। ये जो तुम्हारे बीच में है खूबियां, जो तुम्हारी अच्छाइयां, ये काफी नहीं है, तुम्हें और भी उन्नति करना है, तुम्हें और भी आगे बढ़ना है। हालेलुया। परमेश्वर चाहता है कि कलीसिया उसकी देह उन्नति करे, कलीसिया उन्नति करे, कलीसिया बढ़े। हालेलुया। पौलुस की प्रार्थना यहां पर देखिए, उसने ये नहीं कहा या प्रार्थना नहीं कर रहा कि तुम्हारे बीच में अद्भुत काम हो, चिन्ह चमत्कार हो, बड़े-बड़े काम हो, ये प्रार्थना नहीं कर रहा वो। प्रेरित पौलुस प्रार्थना कर रहे हैं, लेकिन ये प्रार्थना नहीं कर रहे हैं कि तुम्हारे बीच में अभिषेक, बड़े-बड़े अद्भुत कार्य हों। इन चीजों की बात वो कर ही नहीं रहा है, क्योंकि ये बातें दूसरे स्तर की है, सेकेंडरी है। अद्भुत काम, चिन्ह, चमत्कार, चंगाइयां, ये दूसरे स्तर की बात है। सबसे पहले तुम्हें क्या चाहिए? पौलुस कहता है आत्मिक ज्ञान में बढ़ो। हालेलुया। तुम्हें आत्मिक ज्ञान में तुम्हें बढ़ना है, परमेश्वर के आत्मिक ज्ञान को तुम्हें सीखना है। तुम्हें जो तुम्हारा दा, जो तुम्हारे बीच में सेवक है इपफ्रास, उसके द्वारा तुम्हें सीखना है। आत्मिक ज्ञान में बढ़ो। हालेलुया। उसने ये नहीं कहा कि तुम आ, चमत्कार तुम्हें, तुम्हें करने हैं, नहीं, आत्मिक ज्ञान में बढ़ो। ये सबसे पहली बात, सबसे ज्यादा जरूरी है, वो यही है। जब हम आत्मिक ज्ञान में बढ़ते हैं और जब हम प्रभु के और नजदीक आते जाते हैं, प्रार्थनाओं में, सब चीजों में हम बढ़ते जाते हैं, अद्भुत काम अपने आप होते हैं हमारे बीच में। परमेश्वर के स्वभाव में है अद्भुत काम। हालेलुया। हम में से कई लोग प्रार्थना करते हैं, प्रभु मैं चाहता हूं तू मेरे द्वारा बड़े-बड़े काम कर। वो करेगा, बिल्कुल करेगा, क्यों नहीं करेगा? प्रभु ने बोला है ना, जो मुझ पर विश्वास करेगा वो दुष्टात्माओं को भी निकालेगा, भविष्यवाणी भी करेगा, मुर्दे भी जिंदा हो जाएंगे, बीमार भी चंगे हो जाएंगे। प्रभु ने तो कहा है, सब विश्वासियों के लिए परमेश्वर ने इस बात को कहा है। मरकुस 16 अध्याय में भी हम देखते हैं, पूरी बाइबल के अंदर भी हम देखते हैं, कई जगह पे हम पढ़ते हैं। आप जो प्रार्थना करें, प्रभु मेरे द्वारा अद्भुत काम कर, बड़े-बड़े काम कर, बिल्कुल करेंगे, लेकिन पहले आत्मिक ज्ञान में बढ़ो, उसे जानो। तुम्हें सीखना है, सीखो पहले। अधूरे ज्ञान के साथ में हम मैदान में खड़े नहीं उतर पाएंगे। हमें प्रभु का ज्ञान, प्रभु की आत्मा के जो ज्ञान है, हमें होना चाहिए, हमें सीखने की जरूरत है। हालेलुया। पौलुस प्रार्थना कर रहा है, तुम्हें बढ़ना है, आत्मिक ज्ञान में बढ़ते रहो। दूसरी बात क्या कहता है? समझ सहित परमेश्वर की इच्छा में, पहचान में, इच्छा की पहचान में परिपूर्ण हो जाओ। परमेश्वर की इच्छा को जानो।
तुम्हारे लिए परमेश्वर की इच्छा क्या है, क्या परमेश्वर तुम्हारे द्वारा करवाना चाहता है, किस सेवा के लिए, किस कार्य के लिए परमेश्वर चाहता है कि आप करो। परमेश्वर की इच्छा को जानो, पूछो परमेश्वर से, प्रभु मेरी जिंदगी से आप क्या चाहते हैं। जब हम ये प्रार्थना करते हैं, प्रभु मेरी जिंदगी से तू क्या चाहता है, मेरे जीवन के लिए तेरा मकसद क्या है, हम अपने समर्पण को भी दिखा रहे हैं, परमेश्वर मैं तेरी इच्छा को पूरा करना चाहता हूं, मैं तेरी इच्छा के अनुसार चलना चाहता हूं। एक समर्पण को भी ये प्रार्थना दिखाती कि तुम समर्पित हो जाओ। जब हम प्रभु की इच्छा को जानते हैं, हम ये कहते हैं प्रभु तेरी इच्छा मेरे लिए क्या है मुझे बता, मैं क्या करूं तेरे लिए मुझे बता। उसी वक्त हम ये भी कह रहे हैं परमेश्वर वो नहीं करूंगा जो मेरा मन कहता है, प्रभु मैं वही करूंगा जो तू कहेगा। इस प्रकार के समर्पण की मांग भी परमेश्वर करता है। तो तुम्हें आत्मिक ज्ञान में बढ़ना है, कुलुस्सियों की कलीसिया, आत्मिक ज्ञान में बढ़ो, परमेश्वर की इच्छा को जानो। और यही बात Yeshu Naam Satsang कलीसिया हमारे लिए भी है। हमारे अंदर अच्छी अच्छी, हाँ ठीक है, हमारे पास अच्छी बिल्डिंग है, अच्छे बहुत सारे लोग भी हैं, बहुत सारे अच्छे अच्छे आपस में प्रेम करने वाले लोग भी हैं, सब बातें ठीक हैं, अच्छी हैं, लेकिन ये इन्हीं चीज़ों के अंदर अपने आप को सीमित मत करो, इन्हीं चीज़ों में अपने आप को खुश मत करो, इन छोटी-छोटी उपलब्धियों में अपने आप को संतुष्ट मत होने दो। हमें बढ़ना है। हमें क्या करना है? हमें बढ़ना है, आत्मा के ज्ञान में बढ़ना है, परमेश्वर की इच्छा को जानने में हमें बढ़ना है। पूछना है हमें, एक एक व्यक्ति पूछे परमेश्वर से, प्रभु मेरे जीवन से तेरे क्या उद्देश्य है, प्रार्थना करें। पौलुस का जीवन हमारे लिए उदाहरण है कि किस प्रकार जब हम, हम परिवर्तन भी अपने अंदर मांगते हैं, प्रभु मेरे जीवन को बदल, मेरे जीवन को बदल, लेकिन हम बाकी चीजों के ऊपर फोकस नहीं करते। प्रार्थना ने कभी हम करते नहीं, मतलब प्रार्थना में ये नहीं मांगते प्रभु तू क्या चाहता है मेरी जिंदगी से। पौलुस को जब पता चला कि परमेश्वर उससे क्या चाहता है, पौलुस की पूरी जिंदगी बदल गई। हम भी जब ये जान लेंगे कि परमेश्वर मेरी जिंदगी से क्या चाहता है, परमेश्वर की आवाज को जिस दिन हमने पा लिया, हमने सुना प्रभु की मेरी जिंदगी से क्या चाहता, आपकी जिंदगी बदल जाएगी। पौलुस की जिंदगी किस प्रकार बदली? पौलुस जब जा रहा था दमिश्क के रास्ते पर, परमेश्वर से उसका सामना हुआ। यीशु मसीह ने उसको कहा, पौलुस मुझे क्यों सताता है? पौलुस ने कहा, तू कौन है? उसने बोला, मैं यीशु मसीह हूं।
हालेलुया। तीन दिन वो अंधा रहा और एक हनन्याह नाम के दास के द्वारा उसके लिए प्रार्थना की गई और उस दास के द्वारा परमेश्वर ने बताया, पौलुस, परमेश्वर ने तुझे बड़े-बड़े अधिकारियों के सामने, राज, राजाओं के सामने, अन्य जातियों के मध्य अपना गवाह होने के लिए तुझे चुना है। हालेलुया। पौलुस करने क्या जा रहा था? जो, जो विश्वासी लोग थे, जो कलीसियाएं थी, वो उन कलीसियाओं को नाश करने के लिए जा रहा था। याजकों से चिट्ठी उसने लिखवाई, परमिशन उसने ली, लेटर लेके वो जा रहा है कि कलीसिया को मुझे तबाह करना है, कलीसिया को मुझे खत्म करना है। इसे ही वो अपना धर्म समझता था। एक ऐसा क्रूर व्यक्ति जिसने, जिसने हत्या भी करवाई, स्तिफनुस की हत्या पौलुस की उपस्थिति में हुई थी और वो सहमत था स्तिफनुस की हत्या के लिए कि इसको तो मरना ही चाहिए, और वो वहां पर मौजूद था और जो लोग मार रहे थे उनके कपड़ों की रखवाली कर रहा था। एक ऐसा क्रूर व्यक्ति, एक ऐसा, अ, खतरनाक व्यक्ति जो हत्या करवाता था, जो लोगों को मारता था, वो व्यक्ति जब उसने जाना कि परमेश्वर उसके जीवन से क्या चाहता है, वो व्यक्ति एक क्रूर हत्यारे से एक महान मिशनरी के रूप में, एक महान सुसमाचार के रूप, रूप में वो उभरा। हालेलुया। क्योंकि उसने जान लिया कि परमेश्वर उससे क्या चाहता। उसने सच्चे परमेश्वर को जान लिया, उसने सुसमाचार को जान लिया और उसका जीवन परिवर्तन हो गया। इसलिए अपने जीवन के लिए परमेश्वर की इच्छा को जानिए। परमेश्वर आपको बताएगा और उस कार्य को करने के लिए परमेश्वर आपको परिवर्तन करने होने के लिए भी आपकी मदद करेगा और आप बढ़ते जाएंगे। हालेलुया। जिस प्रकार पौलुस के जीवन में हम देखते हैं, आत्मिक ज्ञान में बढ़ो, परमेश्वर की इच्छा में बढ़ो। एक दस में क्या लिखा है? जिससे तुम्हारा चाल चलन प्रभु के योग्य हो जाए। हालेलुया। जिससे तुम्हारा चाल चलन प्रभु के योग्य हो जाए। यहां पर पौलुस सिखाना चाहता है, तुम अपने चरित्र में भी बढ़ो, तुम्हें अपने चाल चलन में, बाइबल में कई बार यह शब्द आता है, चाल चलन, चरित्र में तुम्हें बढ़ना है। तुम अपने पुराने चरित्र से निकलो। पुराना जीवन जो तुम जीते थे, व्यभिचार करने को तुम अपनी आराधना समझते थे, गंदे कर्म जो तुम्हारे लिए सामान्य बातें थी, व्यभिचार तुम लोग करते थे जो तुम्हारे लिए छोटी बातें थी, उसको तुम त्यागो और अपने चरित्र में तुम खरे बनते जाओ। उस पाप को, उस पुराने मनुष्यत्व को तुम उतार डालो जो बीते समय में तुम्हारा था। अब तुम नए मनुष्य बन चुके हो, इसलिए तुम्हें नया जीवन जीना है। मतलब अपने चाल चलन को ऐसा बनाओ जो परमेश्वर को भाए, प्रभु के योग्य तुम्हारा चाल चलन हो जाए। चरित्र में बढ़ना है। आज भी मतलब ये इस समय पर हमेशा से ही रहा है, बाइबल के अंदर भी हम देखते हैं, आजकल तो बहुत ही सामान्य ये बात हो गई है। चारित्रिक स्तर पर लोग बहुत जल्दी गिर जाते हैं।
चारित्रिक क्षेत्र में, अपने चरित्र के क्षेत्र में, अपने चाल चलन के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा लोग गिर जाते हैं। और कुछ नौजवानों की ज़िंदगियों में भी ऐसी बातें चल रही होती हैं, चल रही हैं। मैं उनसे बात करता हूँ, प्रार्थनाएं करते हैं उनके लिए, उनको काउंसलिंग देते हैं, भाई निकलो, तुम्हें बढ़ना है। कलीसिया, हमें देखना है कि हमारा चरित्र कैसा है, हमारा चाल चलन कैसा है। कहीं ऐसा तो नहीं है कि आज भी हम पाप से भरा जीवन जी रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं कि आज भी हम व्यभिचार से भरा जीवन जी रहे हैं। परमेश्वर का वचन हमें आज्ञा देता है, हमें चरित्र में खरा होना है, चरित्र में हमें बढ़ना है, परमेश्वर के यीशु मसीह के चरित्र को हमें अपनाना है। किसी ने कहा कि एक सच्चा मसीही वो नहीं है कि जो पाप ना करे, एक सच्चा मसीही वो है जो मौका मिलने पर भी पाप नहीं करता। हमारे सामने रोज मौके आते हैं पाप करने के। एक सच्चा मसीह वही है जब मौका मिले उस वक्त वो पाप नहीं करता। हमारे चारों ओर का माहौल ही ऐसा है, बार बार हमारे सामने पाप करने का अवसर आता है। क्या करते हैं उस वक्त? हमें चरित्र में बढ़ता है। हालेलुया। और सब प्रकार से, एक दस पढ़ रहा हूं मैं, और सब प्रकार से उसे प्रसन्न कर सको। हमारा जीवन ऐसा हो जिसे परमेश्वर को प्रसन्नता हो हमारे जीवन को देखकर। हालेलुया। और किसमें बढ़ना है? सब भले कामों से फलवंत होकर परमेश्वर के ज्ञान में बढ़ते जाओ। भले कार्यों में, अच्छे कार्यों में हमें बढ़ना है। हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह ने कहा कि तुम्हारे भले कार्य अन्य जातियों की मध्य इस प्रकार चमके कि वो लोग देखकर परमेश्वर की जो स्वर्ग में है उसकी महिमा करें। भले काम हमारे सुसमाचार पर विश्वास का प्रगटीकरण है। हम भले काम करते हैं क्योंकि हम सुसमाचार को हमने पाया है, हम परमेश्वर से प्रेम करते हैं, इसलिए हम भले काम करते हैं। हमें भले कामों में बढ़ते जाना है। हालेलुया। आज जब हम आ रहे थे, जिसके लिए हमने प्रार्थना की, मोहम्मद शरीफ ये लगभग लगभग पचास साल के व्यक्ति होंगे, रास्ते में रोड के ऊपर गिरे हुए हैं, लोग जा रहे हैं और बहुत से लोगों ने इग्नोर कर दिया, नहीं कोई उनको देखने के लिए आया। काफ़ी सारे लोग थे जो वहाँ पर उसकी मदद कर रहे थे, कोई पानी पिला रहा है, कोई कुछ कर रहा है। हम भी वहाँ पर रुक गए और उस व्यक्ति को आ, हमने देखा, मैंने उसका फ़ोन निकाला। अब उनके घर वालों को मैंने कॉल करने की कोशिश की, उनको मैंने घर वालों को कॉल किया, अभी वो पहुँचे यहाँ पर। लेकिन आपको पता है, मैं एक बात को देखकर बहुत ज़्यादा मेरा दिल आ, खुश हुआ, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी भी, बहुत प्रोत्साहन मैंने पाया। एक यंग डॉक्टर वहाँ पर आई और वो भाग, गाड़ी से भागते हुए उतरी और वो आर्मी में वो जॉब करती हैं। फटाफट वो आए, उन्होंने अपना बैग वैग उसने साइड में रखा। उस व्यक्ति को जो ज़मीन पे पड़ा हुआ था उसने चेक किया और अपने मुंह से उसे वो सांसें दे रही थी ताकि उसकी जान बच जाए। हालेलुया। अपने मुंह से उसे सांस दे रही है कि वो बेचारा बुजुर्ग व्यक्ति, उसकी जान बच जाए। और उसने इतनी, काफ़ी लोग खड़े थे, उन्होंने इतनी तेजी नहीं दिखाई, वो उसको बस देख रहे थे, पानी पिला रहे थे, उसके सर को सहला रहे थे। लेकिन उसने आते ही अपने मुंह से, उसके मुंह से मुंह लगाकर उसको सांसें दी। और जब उसकी सांसें थोड़ी थोड़ी चलने लगी, उसने फटाफट उठाया, गाड़ी में रखा और उसको हॉस्पिटल में एडमिट किया। मैंने सिर्फ छोटा सा काम किया, मैंने फ़ोन किया, फ़ोन उठाया, उसके परिवार के लोगों को फ़ोन किया और जिनका वो काम करता था, एक मैडम, उनको मैंने फ़ोन किया और उस मैडम ने मुझे बहुत ज़्यादा वो ब्लेसिंग मुझे दे रही थी। मैंने बहुत ज़्यादा बड़ा काम तो नहीं किया, छोटा सा ही काम किया। वो बहुत ज़्यादा खुश हो रही थी। एक कोठी में वो काम करते थे अंकल, कपड़े वपड़े सिलने का, वो मैडम बाहर रहती, बहुत ज़्यादा खुश हो गई कि आपने बहुत अच्छा काम किया, परमेश्वर आपको आशीष दे, प्रभु आपको बहुत ब्लेस करे। और उनके बाद थोड़ी देर के बाद में फ़ोन कट कर दिया। उसने मेरा नंबर किस नाम से सेव किया? गुड सेमरिटन, अच्छा सामरी करके मेरा फ़ोन उसने, फ़ोन नंबर उन्होंने सेव किया। बाइबल के अंदर हम एक अच्छे सामरी की कहानी को पाते हैं, किस प्रकार उसने एक अच्छे कार्य को किया, प्रेम का प्रगटीकरण उसने किया। हमारे छोटे-छोटे काम किसी को परमेश्वर के प्रेम से परिचित करा सकते हैं। हालेलुया। छोटे-छोटे काम, हम बहुत बड़े-बड़े काम तो नहीं कर सकते, शायद हम ये सोच के बैठ जाएं, यार इतना बड़ा काम कैसे करूंगा मैं। छोटे-छोटे काम भी कीजिए, किसी के चेहरे पे हंसी आए ऐसा कुछ काम कीजिए, किसी के दुख में सहभागी हो जाइए, किसी की खुशी में सहभागी हो जाइए, अब प्रभु का प्रेम लोगों को दिखाइए। जो किसी के लिए जितना आप कर सके प्लीज करें। भले कार्यों में बढ़ते जाओ, पौलुस कहता है कुलुस्सी की कलीसिया को, हमें भले कार्यों में बढ़ते जाना है। Yeshu Naam Satsang कलीसिया, हमें भले कार्यों में बढ़ते जाना है। कितने भले हम भले काम हम करते हैं, कितने भले हम काम करते हैं। हालेलुया। किसी को हॉस्पिटल ले जाना, किसी के लिए दवाइयाँ खरीद के दे देना, ये छोटे-छोटे काम हैं, लेकिन पता है ये कितने बड़े बदलाव को उनकी ज़िंदगी में करते हैं। हम, हम शायद अपने पचास रुपये, सौ रुपये खर्च करते हैं, बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन छोटे-छोटे कदम एक बड़े परिवर्तन को उनकी ज़िंदगी में लाया जा सकता है। वो इस प्रकार कहता है, एक दस में कहता है, भले सब भले कामों से फलवंत होकर परमेश्वर के ज्ञान में बढ़ते जाओ। परमेश्वर के ज्ञान में ऊपर भी आया है, ज्ञान में बढ़ने के विषय में, ऊपर आत्मिक ज्ञान में, नीचे परमेश्वर के ज्ञान में कहकर वो दोबारा से इस चीज को रिपीट करता है, परमेश्वर के ज्ञान में बढ़ते जाओ। हालेलुया। देखिए आप इन सारे पॉइंट्स को देखिए, आत्मिक ज्ञान में बढ़िए, परमेश्वर की इच्छा को जानिए, चरित्र में बढ़िए, भले कामों को कीजिए, परमेश्वर के ज्ञान से भरते जाइए, सीखते जाइए। हालेलुया। एक सुंदर जिंदगी यहां पर दिखाई देती है और ऐसा बनना संभव है। परमेश्वर हमारी मदद करते हैं, हम बन सकते हैं ऐसा। परमेश्वर हमारी सहायता करते हैं, हमारे लिए रास्ता खोलते हैं। हालेलुया। परमेश्वर के ज्ञान में बढ़ते जो, क्या हम परमेश्वर के ज्ञान में बढ़ रहे हैं? इतना सम, इतना काफी नहीं है कि हम आपस में प्रेम करें बस और एक दूसरे की मदद भी करें, भले काम भी करें। ये सब चीज़ें करनी है हमें, अच्छे से करनी है, दिल से करनी है, आत्मा से करनी है, पूरी लगन से करनी है, लेकिन हमें परमेश्वर के ज्ञान में भी बढ़ना है। कई बार हम बस इतने इतने में खुश रहते हैं। मुझे चर्च में, मैं एक वॉलंटियर के तौर पे बाहर गेट पे खड़ा होता हूँ, या मुझे चाय बनाने की, मैं चाय बनाता हूँ, मैं चाय बांटता हूँ और हम खुश हो जाते हैं। अच्छी बात है, आप काम करते हो, करना चाहिए, लेकिन यहाँ तक सीमित नहीं रहें। प्लीज़ आप आगे बढ़ें। परमेश्वर का ज्ञान भी जरूरी है, परमेश्वर के ज्ञान में भी हमें बढ़ना है। अच्छे कामों में तो हमें बढ़ना ही है, लेकिन परमेश्वर के ज्ञान में बढ़ना हमारी प्राथमिकता होनी चाहिए। जितना हम परमेश्वर को जानेंगे उतना वो ऊपर की चीज़ जो है वो सारी हमारे जीवनों में आती जाएंगी। परमेश्वर के वचन का कार्य है जो हम देखते हैं। आत्मिक ज्ञान हो, उसकी इच्छा को जानना, चरित्र में बढ़ना, भले काम में बढ़ना, परमेश्वर के वचन की सामर्थ है जब हम अपने अंदर लेते हैं और वो वचन की सामर्थ हमें इन सब कार्यों को करने में, ऐसा बनने में हमारी मदद करती है। कितना हम बढ़ रहे हैं? क्या हम बाइबल भी पढ़ते हैं? हमारे पास जो बाइबल है, क्या हम पढ़ते हैं इसे? क्या ये रोजाना आपके हाथ में होती है? किस प्रकार आप अपने दिन की शुरुआत करते हैं? परमेश्वर के वचन के साथ, उसके प्रार्थना में उसके साथ जुड़ने के साथ हमें अपने दिन की शुरुआत करनी चाहिए। हमारे बिस्तर से नीचे पैर जाने से पहले हमारे घुटने प्रभु के सामने झुक जाने चाहिए। दुनियावी चीज़ों में घुसने से पहले, काम सब चीज़ों में जाने से पहले प्रभु के साथ हमारा वार्तालाप होना चाहिए। प्रभु के वचन से हमें पढ़ने की ज़रूरत है। प्रभु वचन के द्वारा बात करता है, प्रार्थनाओं के द्वारा हम उसे सुनते हैं। हालेलुया। कितना हम ज्ञान में बढ़ रहे हैं? क्या हमारे अंदर इच्छा है? पौलुस एक कलीसिया को इस प्रकार कहता है कि अब तक तो तुम्हें विद्वान हो जाना चाहिए था, इतने साल से तुम लोग सीख रहे हो, लेकिन तुम लोगों ने आत्मिक उन्नति नहीं करी। तुम्हें आत्मिक उन्नति करनी है। जितना मैंने सिखाया, जितना तुम्हें वक्त दिया, उस हिसाब से तो तुम्हें विद्वान हो जाना चाहिए था, लेकिन तुम अब भी छोटे बच्चे, दूध पीते बच्चे के जैसे ही हो।
जो हार्ड जो खाना होता है उसको वो डाई, उसको हजम नहीं कर पाएगा। तुम वैसे हो। क्या हम आत्मिक ये परमेश्वर के ज्ञान में बढ़ रहे हैं? अपने आप से मैं पूछना है। परमेश्वर का वचन, परमेश्वर के ज्ञान में जब तक हम नहीं बढ़ेंगे तब तक हमारे जीवन में हम उन्नति को नहीं देखेंगे, परिवर्तन को नहीं देखेंगे। परमेश्वर का वचन तलवार है, बाइबल कहती है, दो धारी तलवार जो हमें काटता छाटता है, हमारी जिंदगी को काटता छाटता है। जो हमारे अंदर विशुद्धियां हैं उनको वो हमसे अलग करता है, परमेश्वर की पवित्रता को हमारे अंदर स्थापित करता है। वचन कहता है यिर्मयाह किताब में, प्रभु क्या तेरा वचन आग नहीं है? आग क्या करती है? वो पवित्र करती है। हालेलुया। सोने को आग में जब हम डालते हैं, आपने देखा ना सुनार को सोने में उस सोने को ताप तापता है आग के अंदर, तो सोने की चमक और बढ़ जाती है, उसके अंदर की अशुद्धियां जो होती हैं वो खत्म हो जाती है और प्योरिटी, पूरा शुद्ध सोना वहां पर बच जाता है। आग, प्रभु तेरा वचन आग है। हालेलुया। आग पवित्र करती है। क्या करती है? पवित्र करती है। फिर वहीं पर यिर्मयाह के वचन में यह भी लिखा है, यिर्मयाह किताब में, क्या प्रभु क्या तेरा वचन हथौड़ा नहीं है? तेरा वचन हथौड़ा नहीं है। हथौड़ा क्या करता है? हथौड़ा तोड़ता भी है और बनाता भी है। हालेलुया। हमारी जिंदगियों के अंदर जो कठोरता है, प्रभु का वचन तोड़ सकता है। हमारे जीवन के अंदर जो निर्माण होना है वो परमेश्वर का वचन ही हमारे अंदर कर सकता है। क्या हम परमेश्वर के ज्ञान में बढ़ रहे हैं? कई माता पिता ये बोलते हैं कि हमारे बच्चे के लिए प्लीज दुआ कीजिए, उसके अंदर ये है, वो ये करता है, वो ये करता है। उसका कारण कहीं ना कहीं माता पिता भी होते हैं, क्योंकि उन्होंने इनको सिखाया ही नहीं है आत्मिक जिंदगी के महत्व को। वचन पढ़ना क्या होता है उन्होंने कभी सिखाया ही नहीं है। तो बच्चों के जीवन तो वैसा होना ही है ना। जब बच्चे आपको वचन पढ़ते हुए देखेंगे, जब बच्चे आपको प्रार्थना करते हुए देखेंगे, वो भी करेंगे, वो भी सीखेंगे। जैसे आप बनते जाएंगे वैसे ही आपके बच्चे भी बनते जाएंगे। तो कंप्लेंट करने से अच्छा है कि आप बाइबल पढ़ना शुरू करें, प्रभु से प्रार्थना करना शुरू करें, उनको सिखाएं बाइबल का वचन का महत्व क्या है, परमेश्वर के साथ रिश्ते का महत्व क्या है। परमेश्वर के ज्ञान में कलीसिया हमें बढ़ना है। कुलुस्सी की कलीसिया को वो कह रहे हैं तुम्हें उन्नति करनी है। कुलुस्सी ग्यारह में लिखा है उसकी महिमा में शक्ति के अनुसार। जब हम चरित्र में बढ़ते हैं, भले कार्यों में बढ़ते हैं, परमेश्वर के ज्ञान में बढ़ते हैं, प्रभु की इच्छा को जब हम जानते हैं, देखिए कुछ होता है हमारी जिंदगी में, हम कुछ क्या पा लेते हैं। एक ही ग्यारह में उसकी महिमा में शक्ति के अनुसार सब प्रकार की सामर्थ्य से बलवंत बन सको। हालेलुया।
बलवंत परमेश्वर की इसमें सब प्रकार की सामर्थ्य से क्या बन सको? बलवंत, सामर्थ्यशाली बन सको। हालेलुया। परमेश्वर का वचन जब हम इस प्रकार अपनी जिंदगियों में बढ़ते जाते हैं, परमेश्वर का सामर्थ हमें बलवान करता है, हमें सामर्थ देता है और हमें सामर्थ चाहिए। प्रतिदिन हमें सामर्थ चाहिए। पाप से लड़ने के लिए हमें सामर्थ चाहिए, विरोध जो हो रहा है उसके लिए हमें सामर्थ चाहिए, सुसमाचार सुनाने के लिए हमें सामर्थ चाहिए। हमें सामर्थ की जरूरत है। हालेलुया। जिस प्रकार से हर प्रकार की दृढ़ता और धैर्य तुम प्राप्त कर सको। हमें दृढ़ता चाहिए, हमें धैर्य चाहिए। दृढ़ता चाहिए कि जो बाहर से झूठी शिक्षाएं आ रही हैं, कुलुस्सियों के अंदर झूठी शिक्षाएं आ रही थी ना, तुम्हें दृढ़ होना है, दृढ़ता को पाना है ताकि तुम्हारे सामने जो झूठे शिक्षक हैं उनका सामना तुम कर सको, उनकी शिक्षा के कारण तुम भटक ना जाओ। इसलिए तुम सच्ची वास्तविक शिक्षा में, प्रभु के ज्ञान में तुम स्थिर हो जाओ, दृढ़ हो जाओ। हालेलुया। और तुम क्या करो? धैर्य, ताकि तुम क्या हो जाओगे, जिससे हर प्रकार के दृढ़ता और धैर्य, धीरज तुम प्राप्त कर सको। धीरज की हमें जरूरत क्यों है? क्यों धीरज की जरूरत है हमें? ताकि परमेश्वर के कार्य को हम देख सकें। हमें धीरज की जरूरत है। हमें धीरज, जब इस वक्त सताव का समय चल रहा है, चारों ओर कलीसियाओं के अंदर ऐसी चीजें हो रही हैं, कलीसिया को तोड़ा जा रहा है, हमें धीरज चाहिए। धीरज के साथ हमें प्रार्थना करनी है। परमेश्वर के हस्तक्षेप के लिए हमें इंतजार करना, हमें धीरज की जरूरत है। हम जल्दबाजी में कुछ ना करें, धैर्य हमें चाहिए। हालेलुया। परमेश्वर की सामर्थ हमें बलवंत करेगी, परमेश्वर की सामर्थ हमें दृढ़ और धैर्यवान करेगी। बस जल्दी खत्म करता हूं। एक बारह में इसका इस प्रकार लिखता है पौलुस, एक बारह में, और पिता का धन्यवाद आनंद से करते जाओ। उन्नति करने के बारे में उसने बता दिया, तुम्हें तुम्हें उन्नति करते जाना है, तुम्हें बढ़ते जाना है। आगे बोला है परमेश्वर का धन्यवाद भी तुम्हें करते जाना है। क्या लिखा हुआ है? आनंद से परमेश्वर का धन्यवाद करते जाओ। प्रतिदिन तुम्हें परमेश्वर को धन्यवाद देना है। हालेलुया। और पिता का धन्यवाद आनंद से करते जाओ, जिस जिसने हमें इस योग्य बनाया कि ज्योति में पवित्र लोगों के साथ उत्तराधिकार में सहभागी हों। हालेलुया। हमें धन्यवाद देना है परमेश्वर को, जो उसने हमारे जीवनों में कार्य किया है उसके लिए, उसकी ज्योति के लिए और उत्तराधिकार में सहभागी उसने हमें बनाया है। हमें धन्यवाद, परमेश्वर को धन्यवाद देना है। हालेलुया। क्या हम धन्यवाद देते हैं? हाँ देते हैं। कब देते हैं? प्रभु धन्यवाद इस खाने के लिए जो आपने हमें दिया। ऐसे होता है क्या? प्रभु धन्यवाद इस खाने के लिए जो आपने हमें दिया। धन्यवाद का विषय सिर्फ खाना ही है क्या?
आपकी आंखें जब खुलती है वो धन्यवाद का विषय है, क्योंकि बहुतों की आंखें उस दिन खुलती नहीं है। आप अपने परिवार के मध्य पाए जाते हैं, अपने बच्चों के मध्य पाए जाते हैं, आप अपने काम पे जा सक, जा पाते हैं, आप इस संसार के, को देख सकते हैं। हालेलुया। वो परमेश्वर की आशीष है और वो धन्यवाद का विषय है, हमें धन्यवाद देना चाहिए। रोटी उसने जो हमें दी है वो भी धन्यवाद का विषय, धन्यवाद दें। परमेश्वर का अनुग्रह जो प्रतिदिन हमारे ऊपर होता है, परमेश्वर की क्षमा जो प्रतिदिन हम पाते हैं, क्योंकि प्रतिदिन हमसे पाप भी होते हैं और जब हम माफी मांगते प्रभु हमें माफ भी कर देता है। प्रभु को धन्यवाद हमें देना चाहिए। धन्यवाद देते जाएं कि परमेश्वर ने हमें उत्तराधिकार में सहभागी उसने बनाया है। आनंद से परमेश्वर का धन्यवाद करते जाओ। देखिए, एक भी बार यहाँ मतलब बार बार हम देखते हैं, प्रभु यीशु मसीह ने भी इस बात को ये नहीं कहा था कि तुम्हारी ज़िंदगी स्मूथ होगी, अच्छी होगी, बिल्कुल फूलों जैसी होगी। प्रभु ने कहा तुम मेरे पीछे चलोगे, संघर्ष का सामना तुम्हें करना पड़ेगा, सताव का सामना, विरोध का सामना तुम्हें करना पड़ेगा। ये लोग सताव का सामना भी कर रहे हैं, विरोध का सामना भी कर रहे हैं। पौलुस उनको कह रहा है आनंद से धन्यवाद दो परमेश्वर का इस परिस्थिति में भी। हालेलुया। और धन्यवाद का विषय और क्या है? तीन बड़ी आशीषों को पौलुस यहां पर बताता है। हमें तुम कली-, कुलुस्से की कलीसिया तुम्हें धन्यवाद देना है, और Yeshu Naam Satsang कलीसिया हमें परमेश्वर को धन्यवाद देना चाहिए। किन चीजों के लिए? तीन बड़ी आशीषें, क्योंकि उसने हमें छुड़ाया है। हालेलुया। उसने हमें छुड़ाया है। हालेलुया। क्योंकि हम, आ, वचन कहता है कि तुम भटके हुए शैतान के उन, जो आकाश के जो हाकिम है उनके आ, पकड़ में हम थे, पाप में हम जकड़े हुए थे। परमेश्वर ने हमें छुड़ाया है, पाप से उसने हमें छुड़ाया है। हालेलुया। इसलिए हमें उनको धन्यवाद हमें देना है। उसने हमें अपने पुत्र के राज्य में प्रवेश करवाया है, इसलिए हमें परमेश्वर को धन्यवाद देना है। हालेलुया। यीशु मसीह ने कहा कि स्वर्ग का द्वार मैं हूं। जब हम विश्वास करते हैं परमेश्वर की उस आशा में, मिरास में जिसके इंतजार हम कर रहे हैं, जो भविष्य में मिलने वाला है, उसमें हम प्रवेश कर पाएंगे। प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास के द्वारा हम स्वर्ग में जाएंगे। हालेलुया। अपने पुत्र के राज्य में उसने हमें प्रवेश करवाया है, इसलिए हमें उसको धन्यवाद देना है। तीसरी बात क्या है? उसने हमारे गुनाहों को क्षमा किया है, इसलिए हमें उनको परमेश्वर को आनंद के साथ धन्यवाद देना है। हालेलुया। तेरह में पढ़िए, उसने तो हमें अंधकार के साम्राज्य से छुड़ाकर अपने प्रिय पुत्र के राज्य में प्रवेश कराया है। चौदह में लिखा है, उसने जिसमें हमें छुटकारा अर्थात पापों की क्षमा प्राप्त होती है। इन तीन बड़ी आशीषों को उनको बोलता है। परमेश्वर ने हमें छुड़ा, छुड़ाया है अंधकार से, अपने पुत्र के राज्य में प्रवेश कराया है। हम उसके राज्य में जी रहे हैं, चल रहे हैं, उसके राज्य की ओर बढ़ रहे हैं और एक दिन उसके राज्य में हम प्रवेश कर जाएंगे। हालेलुया। और उसने हमारे गुनाहों को क्षमा किया है। इन तीन बातों को वो रखता है जिसके लिए उन्हें आनंद के साथ प्रतिदिन धन्यवाद देना है।